सोनापुर गांव के एक अनाथ आश्रम में सीता नाम की औरत रहती थी। खुद अनाथ होने के कारण सीता अनाथ बच्चों का दुख समझती थी, इसलिए बड़े होकर वह इसी आश्रम को चलाने लगती है। पढ़ी लिखी होने के साथ साथ सीता बहुत मेहनती महिला भी थी और स्वभाव की तो बेहद ही साधारण थी, परंतु उसके काले रंग के कारण बहुत बार उसे समाज में शर्मिंदा होना पड़ता था। अनाथ आश्रम में दान करने के लिए कई बार बहुत बड़े बड़े लोग भी आते थे। एक दिन राम नाम का व्यक्ति सीता के अनाथ आश्रम में आता है और सीता के स्वभाव के कारण सीता को शादी के लिए पसंद कर लेता है। कुछ ही दिनों में सीता और राम की शादी हो जाती है। क्या हुआ जी, आज आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? किसी सोच में हैं क्या? आप किसी बात से परेशान हैं क्या? या आप इस शादी से खुश नहीं हैं? नहीं नहीं सीता, ऐसी तो कोई बात नहीं है। मेरी परेशानी का कारण तो कुछ और है। मैं तो इस बात से परेशान हूँ कि मेरा अमेरिका से ऑफर लेटर आया है। इस नौकरी का मैं कई वर्षों से इंतज़ार कर रहा था और आया भी तो देखो आज। अब मैं अगर वहाँ गया तो मैं तुम्हें अकेला कहाँ छोड़ूंगा? मेरे अलावा तुम्हारा दिल्ली में है ही कौन? अरे बस इतनी सी बात, इसमें इतना क्या सोचना है। मुझे मेरी सास के पास गोरखपुर छोड़ देना, मैं उनके पास आराम से रह लूँगी। नहीं सीता, मैंने अपनी माँ को नहीं बताया है कि मैंने एक काले रंग की लड़की से शादी की है। वह तुम्हारे रंग के कारण तुम्हें कभी पसंद नहीं करेगी। इसी कारण मैंने अपने घर से किसी को शादी में बुलाया ही नहीं था। क्योंकि मैं जानता हूँ सीता, मेरी माँ एक पुराने विचारों की औरत है। वह तुम्हें तुम्हारे रंग के साथ कभी नहीं अपनाएगी। ये आप कैसी बात कर रहे हैं जी, जमाना कितना आगे बढ़ रहा है। यह बात मैं और तुम समझते हैं सीता, परंतु गांव के लोग अभी भी इन सभी बातों पर बहुत ध्यान देते हैं। मैं नहीं चाहता मेरी माँ के पास रहकर रोज तुम खरी खोटी बातें सुनो। आप इतना परेशान मत होइए जी, यह मेरी जिम्मेदारी है। मैं अपनी सास को बहुत खुश रखूंगी। मैं जानती हूँ मेरे काम के आगे वह मेरा रंग नहीं देखेंगी। राम सीता की बात को गौर से सुन तो लेता है, परंतु उसके मन में फिर भी यही डर रहता है, क्योंकि वह अपनी माँ के स्वभाव को भली भांति जानता था। अरे छोड़िए जी, मैं बोल रही हूँ ना, मैं सब संभाल लूँगी। आप इतना ज़्यादा क्यों परेशान हो रहे हो? मैं अपनी सास का पूरा ध्यान रखूंगी और खुद भी बहुत खुश रहूंगी। आप तो बस मुझे मेरी सास के पास छोड़ आइए, आप बस अपने काम पे फोकस करो। राम अगले दिन ही फ्लाइट से अमेरिका चला जाता है।
सुमित्रा, अरे ओ सुमित्रा, सुना है तेरे घर में नई बहू आई है?
अरे कमला, बहुत दिनों बाद आना हुआ, आओ आओ, कैसी हो तुम? अपने बेटे की शादी के बाद तुमने तो आना ही छोड़ दिया।
अरे क्या बताऊं सुमित्रा, मैं तो पूरा दिन घर के झंझटों में ही लगी रहती हूँ। बेटा बहू तो ले आया, लेकिन मुझे कोई सुख नहीं है।
अरे यह क्या बात हुई, बुढ़ापे में भी हमें आराम करने का सुकून नहीं है क्या? चल यह सब छोड़, आराम से बैठ, मैं तेरे लिए चाय मंगवाती हूँ। सीता, अरे ओ सीता, अरे कहाँ मर गई, सुना नहीं, एक कप चाय लेती आ। हाँ माँ जी, मैंने काकी की आवाज़ सुन ली थी, मैं रसोई में चाय ही बना रही थी, ये लीजिए आपकी चाय।
अरे बाप रे, यह राम दिल्ली से क्या ले आया? यह तो उल्टे तवे से भी काली है। राम को कोई और लड़की नहीं मिली क्या?
कमला की बातें सुनकर सीता को बहुत बुरा लगता है, परंतु बड़ों की इज्जत रखकर सीता कुछ भी नहीं बोलती। अब क्या ही बताऊं कमला तुझे, मेरा बेटा तो दिल्ली काम करने गया था। मुझे तो लगता है इस काली कलूटन ने मेरे बेटे को जानकर फंसा के शादी कर ली, अब तो यह हमारे गले पड़ गई है।
हाँ हाँ सुमित्रा, ये शहर की लड़कियां बहुत तेज होती हैं। इनका कोई दीन धर्म ईमान थोड़ी होता है। जहाँ ज्यादा कमाने वाले लड़के देखे नहीं, फंसा लेती हैं अपने जाल में।
मुझे भी यही लगता है कमला, मेरे बेटे की कमाई देखकर ही ये मेरे राम के गले पड़ी होगी, लेकिन छोड़, अब क्या ही कर सकते हैं। दोनों बुढ़ियों की बातें सुनकर सीता को बुरा तो बहुत लगता है, परंतु उसने राम से वादा किया था कि वह अपनी सास की बहुत सेवा करेगी, इस कारण वह चुप ही रहती है। कुछ दिन बाद सीता की सास अचानक ही बहुत बीमार पड़ जाती है, उसे हार्ट अटैक आ जाता है। सीता अपनी सास को एक बहुत बड़े हॉस्पिटल में एडमिट करवा देती है। उठिए माँ जी, अब आपकी हालत में बहुत सुधार है। अच्छा हुआ आपकी बहू समय पर आपको हॉस्पिटल ले आई, वरना कुछ भी हो सकता था। आपको एक बहुत बड़ा हार्ट अटैक आया था, अगर जरा सी भी देर होती तो आपकी जान जा सकती थी। शुक्र मानिए आपकी बहू का कि वह समय पे आपको हॉस्पिटल ले आई। माँ जी, अब आप ठीक तो हैं ना? अरे सीता, तुम मुझे इतने बड़े हॉस्पिटल में लेकर आई हो, इसका तो बिल भी बहुत ज़्यादा आया होगा। इतने सारे पैसे कहाँ से आए? क्या राम ने पैसे भेज दिए हैं? नहीं माँ जी, राम ने अभी पैसे नहीं भेजे हैं, मैंने अपने ही पैसों से आपका इलाज कराया है। राम अगर पैसे भेजते भी तो इतनी जल्दी नहीं आ पाते। सीता, मैं तुम्हें इतने समय तक इतना गलत समझती रही बेटा, मुझे माफ़ कर दो। मैं तो बस तुम्हें तुम्हारे रंग से ही आंकती रही, लेकिन तुमने ये आज बता दिया कि किसी का रंग रूप कोई मायने नहीं रखता, बस व्यक्ति का स्वभाव ही अच्छा होना चाहिए।